विश्व के सबी मेरे साथियों को राज़त नमेड करकियों से जैभीम नमबुद्धा है जैसे कि मैंने आज के इस वीडियो को टैग लाइन दिया है कि भारत अब आजाद नहीं रहा यह खबर यह रिपोर्ट मेरी नहीं है या भारत के किसी एजनसी की नहीं है यह सबसे महत्वपूर्ण फ्रीडम हाउज जो वाशिंग टन में स्तीत है ये उस संस्था की रिपोर्ट है और ये हर दस साल में डेमोक्राटिक कंडिशन्स के उपर मुआहिना करती है जांच करती है कि पूरे विश्व में जो डेमोक्रासी है जो लोगतंत्र है उसकी हालाद क्य है 2009 के बाद 2019 तक याने 2009 से 2019 तक के पिरेड का ये आकलन किया गया है और 2020 की ये रिपोर्ट अब पबलीश हुई है फ्रीडम हाउज जो वाशिंग्टन दीसी में स्तीत है उस एजंसी ने उस संस्था ने ये रिपोर्ट दिया है कि भारत अब आजाद देश के सूची में नह भारत जो completely free और independent country है इसे अब partly free याने आउशिक आजाद आधा आजाद देश के सूची में डाला है जिस देश के प्रधानमंत्री 18-18 गंटे तक काम कर रहे थे जिस देश का प्रधानमंत्री 56 इंच का सीना होने का दावा कर रहे थे और जो काम पाकिस्तान नहीं कर पा रह रहा था वो काम इस देश के प्रधानमंत्री ने किया है और जो आजादी जिसके लिए भगत सिंग शहीद हो गए उन्होंने अपनी जान दे दी कितने सारे freedom fighters है जिनोंने इस देश को इस मुल्क को आजाद करने के लिए अपनी जान दे दी है अपना लहू बाया है ऐसे दे वर्ल्ड की एजनसी की रिपोर्ट है कोई गोदी मीडिया जी न्यूज एवी पी आज तक मुझे नहीं लगता इस रिपोर्ट के बारे में ये लोग कोई बात करेंगे सोशल मीडिया पर जो लोग न्यूज चला रहे है के वल वही लोग ये न्यूज आप लोगों तक है इसमें 2020 का जो आखरी मंत है वो इसमें इंक्लूड नहीं है अगर वो भी इंक्लूड किये गए होते तो मुझे नहीं लगता कि ये एजनसी इंडिया को पार्टली फ्री के लिस्ट में डालती ये कंप्लीटली ये आजाद हो चुका है आजादी खो चुका है इस लिस्ट में शायद ये दर्च करवाती क्योंकि उसमें किसान आंदोलन भी शामिल हो जाता अब इस रिपोर्ट में केवल CA का अंदोलन शामिल है NPR का अंदोलन शामिल है कश्मीर का मुद्दा शामिल है सिर्फ इन तीन मुद्दों के उपर भारत की आजादी की स्टेटस जो है जो स्थिती है इसको पार्थली फ्री के रूप में इसको डाल दिया गया है इस रिपोर्ट को आप लोग पढ़ सकता है Google पर ये एविलेबल है Freedom House की रिपोर्ट आप लोग पढ़ सकता है कुछ मोटे-मोटे पॉइंट्स में आप लोगों को बताना चाहता हूँ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी के काल में रिजाइन में Freedom of expression Sedition ये खत्रे में आ गया है इस तरह से रिपोर्ट में दर्ज है यानि अगर हम सरकार की उनकी गलत नितियों के उपर अगर हम बात रखते हैं तो उसे राष्ट्र दोहों के मामले में देश दोहों के मामले में पसाया जाता है Sedition के Charges उसके उपर लगाया जाता है ये रिपोर्ट कह रही है यहाँ पर बताया गया है कि Basic Freedom जो है मूल आजाद जो है उसको तभाह किया जा रहा है और कई सारे बातों के उपर यहाँ पर इस रिपोर्ट में दर्ज है जैसे क्या न्यायपालिका अब आजाद है भारत की न्यायपालिका के उपर Push and Mark किया गया है क्या न्यायपालिका आजाद है और भारत जो है इंडिया जो है ये हिंदो नैशनलिजम की और यानि हिंदो रास्ट्रोवाद की और आगरे सरह बढ़ते हुए जा रहा है इस तरह से ये रिपोर्ट कह रही है तो आज यही मैं आप लोगों को बताने के लिए लाइव आया हूँ कि जिस आजादी को हमारे पुर्वजों ने बड़ी महनत से कमाया है इसे प्राप्त किया है उस आजादी को 18-18 घंटे काम करकरके मोधी जी ने इसको तबाह करने का काम सुरू कर दिया है जिस डेमोक्रसी के लिए डॉक्टर बावा सब अंबेड कर जी और जितने भी हमारे उस समय के डेमोक्रसी के लिए लडने वाले लोग थे आज वो डेमोक्रसी खत्रे में है खत्रे में हैं कहने के बजा वो डेमोक्रसी खत्म हो चुकी है ये रिपोर्ट उसका जबूत है और इस रिपोर्ट में रेकेमेंडेशन्स भी दिए हुए है आप जो इंटेलेक्टुल्स है वो इस रिपोर्ट को पढ़े और जो recommendations की बात जो आखरी point में लिखी हुई है वो उसके उपर हमको काम करने की ज़रूत है हम लोगों को हम हिंदू है हम बुद्धिस्ट है हम कृष्चिन है हम मुसलिम है इसमें से हमको बाहर आना होगा ये आजादी सिर्फ हिंदूों के लिए है और मुसल्मानों के लिए ऐसी बात नहीं है हम सभी लोगों को अब एक वक्त आ गया है कि भारती होने के नाते हम लोगों को आगया आना होगा आसाम के NPR की बात इसमें लिखी हुई है और उसमें स्पैसिफिकले लिखा हुआ है कि ये सबसे ज़्यादा हिंदूों को बादित करने वाला कानून यहा जा रहा है या मुसल्मानों का अधिकार खतम किया जा रहा है या मुसल्मानों के fundamental rights खतम हो रहा है ऐसी बात नहीं है यह सारे भारतियों के अधिकार क्या किसान से मुसल्मान वहां पर बैठा हुआ है वो किसान क्या सिर्फ मुस्लीम है वो हिंदू है अपने आपको हिंदू identify कर रहा है किसानों के आधिकार जा रहे हैं नोकर दार वर्ग के याने जो employees है उनके आधिकार जा रहे है आप सभी लोग जो देश में रहते हैं विध्यारती जो आज निट के exams के लिए बोलू इसको रद करना चाहिए इसके लिए मांग कर रहे थे कितने बच्चों ने आत्मात्या कर ली क्या यह कानून जो बनाय जा रहे क्या यह मुसल्मानों को सामने रख के बनाये जा रहे नहीं यह सारे देशवासियों के खिलाफ है और इसलिए आज हम लोगों को फिर से एक बार अपने आजादी को बचाने की मुहिन शुरू कर देनी चाहिए और इसमें सिर्फ और सिर्फ भारती होने के नाते हम लोगों को एक होकर इन ताकतों से जो नहीं चाहती थी कि भारत एक लोगतंत्र देश उस समय 1947 में जब ये सविधान सबा का गठन हुआ तब यहीं वो लोग थे जो नहीं चाहते थे इस देश का democracy इस देश का लोगतंत्र को खतम करने का काम कर रहा है जो recommendations इस report में दी है हमको उसके उपर काम करने की ज़रूरत है international इन्होंने एक word यूज किया हुआ है international democratic actors जो लोग international platform पे democracy के favor में है जो लोगतंत्र के favor में है ऐसे सभी लोगों को एक होकर भारत के आजादी की लड़ाई हम लोगों को फिर से एक बार लड़नी होगी बारत का जो पाइदान है ये हम बहुत नीचे democracy में आ गया है तो ये सारा report भारत के लिए और भारत में रहने वालों के लिए बहुत मुश्किल पैदा करने माला है और ये indicators है कि आज भी अगर हम नहीं जागे अगर आज भी हम लोग भारतियों होने के नाते एक दूसरे के साथ खड़े नहीं हुए तो जो आजादी भगत सिंग से लेक को बचाना है और यही उमीद और यही आशा हम कर रहे हैं कि भारत के आजादी को बचाने के लिए और भारत के लोगतंत्रों को मजबूत करने की लड़ाई एक दूसरे के साथ चाहे वो किसान हो चाहे वो employees हो चाहे यहां के government employees हो या students हो हम लोगों को एक दूसरे के साथ कड बुद्टिश्प ऐसी दिवारे हम लोगों के सामने नहीं रखके भारती होने के नाते हम लोगों को एक दूसरे के साथ खड़ा होना है और ये hard earned democracy, hard earned freedom जो कई मुश्किलों का सामना करके प्राप्त किया हुआ लोग तंत्र है आज़ादी है इसे हमें बचाना है आप लोगों डिटेल में पढ़िए 36 पेज की ये रिपोर्ट है उसमें से कुछ पॉइंट्स मैंने आप लोगों के सामने रखी है पूरी रिपोर्ट अगर ये रिपोर्ट कोई publish भी करता है तो मुझे डर है कि कहीं उसे भी राश्ट्र द्रोही देश द्रोही ना बताया जाए क्योंकि ये मोधी के कार्यकाल की सबसे भयानक तस्वीर वर्ल्ड में हमारे मुँपर फिक करमारी है कि भारत अब आजाद नहीं है भारत को आजाद यानि फ्रीडम कंट्री मानने को अब वाशिंग्टन या यूनाइट नेशन्स हो या फ्रीडम जो हाउस है वो माननने को तयार नह कि हमको ये आजाद देश दिला है ये उसके लिए बहुत बुरी खबर हमारे लिए है और इस देश के आजादी को बचाने के लिए और लोगतंत्र को बचाने के लिए जो हम लोग सविदान सुरक्षा आंदोलन के माध्यम से ये आंदोलन आज मैं दिल्ली में हूँ कल हमार यही मिटिंग सविदान सुरक्षा अंदुलन के बारे में वोई और आज सुवे मेरे हाथ में ये रिपोर्ट आया है तो पूरे देश भर में हम देश के आजादी को और लोगतंत्र को बचाने की मोहिम लॉकडाउन के बाद फिर से शुरू कर रहा है और पूरे देश भर में जै भी जै भारत जै पुद्द